इनकलाब जिंदाबाद, इनकलाब जिंदाबाद।
1928 ब्रिटिश एक्ट के तहत भारत के कॉन्स्टिट्यूशन को आंकने के लिए जॉन साइमन के नेतृत्व में ग्रेट ब्रिटेन की एक टीम भारत पहुंची।
साइमन कमीशन वापस जाओ, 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 साइमन
कमेटी में एक भी भारतीय न होने की वजह से देश भर में विद्रोह हुआ। अविभाजित पंजाब ने पंजाब केसरी लाला लाजपत राय के नेतृत्व में लाहौर शांतिपूर्वक विरोधी मार्च किए,
लौट जाओ, लौट जाओ,
कमीशन वापस जाओ। भारतीयों को भी आपको उस कमीशन में शामिल करना होगा जिसके जरिए संविधान की स्थापना होगी।
लेकिन एक शांतिपूर्वक मार्च जल्द ही विद्रोह में बदल गया जब ब्रिटिश पुलिस ने विरोधियों पर लाठीचार्ज किया। Senior superintendent of police James Scott के ऑफिसर्स ने उन शांतिपूर्ण विरोधियों में आतंक फैला दिया।
मारो, एक भी बच के जाने ना पाए।
लाला लाजपत राय को भी बख्शा नहीं गया, उन्हें घातक रूप से घायल किया गया। घायल लाला लाजपत राय ने अपनी जोश भरी आवाज में कहा।
मैं ऐलान करता हूं कि जिस तरह का हमला मुझ पर हुआ है वो ब्रिटिश हुकूमत के ताबूत की आखिरी कील साबित होगा। उस राज्य के अंत की ये शुरुआत है। लौट
लौट
कुछ दिन बाद
जाओ,
जाओ, लौट
लाला जी के
लौट जाओ,
जाओ।
गुजर जाने पर पूरा देश भड़क उठा।
लाला जी जिंदाबाद, लाला जी जिंदाबाद।
लाला जी जिंदाबाद, लाला जी जिंदाबाद।
हिंदुस्तान सोशलिस्ट रेवोल्यूशनरी एसोसिएशन के चार सदस्य भगत सिंह, शिवराम राजगुरु, सुखदेव थापर ने चंद्रशेखर आजाद के साथ मिलकर एक दृढ़ निर्णय लिया।
लाला जी के कत्ल करने वाले को बख्शा नहीं जाएगा। लाला जी की इस हत्या के परिणाम ब्रिटिश राज्य को भुगतने होंगे।
राजगुरु ने जॉन सैंडर्स, एक नौजवान पुलिस अफसर को गलती से स्कॉट समझ लिया और उस पर गोली चलाई गई।
लाला जी अमर रहे, लाला जी अमर रहे।
भगत सिंह और राजगुरु को रोकने की कोशिश करते हुए कांस्टेबल चंदन सिंह पर भी गोली चलाई गई।
गोली मत मारो, पकड़ो उन्हें।
इससे पहले कि कोई कुछ करता, वो तीनों अपनी अपनी साइकिल पर सवार हुए और वहां से गायब हो गए। ब्रिटिश पुलिस ने भगत सिंह और उसके दोस्तों को पकड़ने के लिए आतंक फैला दिया।
अपना भेस बदलकर भगत सिंह पुलिस के जासूसों से बचकर दिल्ली से लाहौर पहुंचे। अप्रैल 1929 दिल्ली के सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली में दो बम विस्फोट हुए, कोई घायल नहीं हुआ। ये दोनों बम कम इंटेंसिटी वाले थे जिन्हें खाली बेंचों पर फेंका गया था। भगत सिंह और उनके साथी बटुकेश्वर दत्ता वहां से भागे नहीं, वहीं रुककर उन्होंने सभी विधायकों पर गैलरी से इश्तिहार फेंके, नारे लगाए और खुद को अधिकारियों से गिरफ्तार होने दिया।
इनकलाब जिंदाबाद, इनकलाब जिंदाबाद, इनकलाब, लालाजी जिंदाबाद, लालाजी जिंदाबाद, जिंदाबाद, इनकलाब जिंदाबाद, इनकलाब जिंदाबाद, इनकलाब जिंदाबाद, लालाजी जिंदाबाद,
उन्होंने विरोध नहीं किया। वो चाहते थे कि पूरा देश उनकी क्रांति के बारे में जाने। भगत सिंह चाहते थे कि देश के युवा ब्रिटिश के खिलाफ आवाज उठाएं। भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव को सजाए मौत दी गई और बटुकेश्वर दत्ता को वनवास की ओर पर अंडमान के सेल्युलर जेल में भेजा गया। अपने साथी प्रतिवादी जतिन दास के साथ मिलकर जब उन्होंने जेल में कैदियों के लिए अच्छी सुविधाओं के लिए भूख हड़ताल करके आवाज उठाई तो भगत सिंह को वहां भी सहायता और सहानुभूति हासिल हुई। आजादी की लड़ाई लड़ने वालों को गैर कानूनी तरह से रोकने के खिलाफ जेल में की गई ये भूख हड़ताल एक बहुत ही महत्वपूर्ण क्षण था। 23 मार्च 1931 भगत सिंह अपने साथियों राजगुरु और सुखदेव के साथ अपनी मातृभूमि के लिए शहीद हो गए। इस उच्च बलिदान के लिए और इस देश के युवाओं को प्रेरित करने के योग्यता के लिए वो भारत को हमेशा याद रहेंगे और उन्हें भारत एक महान शहीद के तौर पर स्मरण रखेगा।